नमस्कार मैं हुवीता शर्मा वैसे तो अब introduction देने की ज़रूरत नहीं है आप सब लोग मुझे जानते ही है कि मैं हर बार आप लोगों के लिए रेकी से related रेकी क्या है, क्या है इसके benefits क्या इसके side effects है और रेकी आपकी लाइफ की कौन कौन सी problems में help कर सकते है इससे related प्लस रेकी के symbols कहां use होते हैं, symbols के राद संद क्या क्या techniques करते हैं ऐसी तमाँ videos आप लोगों तक पहुंच चुके हैं इससे पहले कि मैं अगला topic शुरू करूँ प्लीज लाइक मैं वीडियो, शेर मैं वीडियो and subscribe to my channel अपनी वीडियो में हम बात कर रहे हैं level 2 की techniques की जी हाँ, जो लोग में बस level 2 करने आते हैं वो एक दिल में पुपी techniques को देखर actual में surprise हो जाते हैं कि इतना कुछ level 2 में आज का topic बड़ा interesting है और सब लोग थोड़ा सा इस को देखे आप लोगों को लगे का कहीं तो यह सुना नहीं है तो कैसे हैं तो यह मेरा खुद का डेबलब कर रहा हुआ technique है सिब डेबलब भी नहीं है सिम्बल्स उस करके तो सिम्बल्स आग लाई श्पाइस वाक्स आपके पास ingredients है now keep applying, keep creating कुछ काम कुछ बढ़ती करके लेकिन उनको जब बनाते हो तो उसमें यह बहुत जरूरी है कि आप उसको experience भी तो करो experience करने के बाद उसका अगर output आए उसके results आए और मैं जब किसी चीज़ को experience करती हूँ उसके results आते है मेरा सबसे पेला काम होता है मेरे में पेशन्स नहीं है कि मैं उस ग्यान को रोख पाँ हूँ मुझे लगता है कि सब को दे तो बाढ़ लगता है तो इसी चीज में मैं जडिये करती हूँ कि ग्यान बात में से ही बढ़ता है इसे लिए multiply होता जा रहा है आप लोगस पर धेर सारा प्यार धेर सारी अप्रेसेशन होती है वो मेरे लिए एक बहुत बूस्टिंग और मोटिवीटिंग रीजन रहता है आगे और वीडियो शेयर करने का जितनी टिक्निक्स मुझे आती है मैं सब यूट्यूब पर शेयर करती हूँ जायए बात करते है देके पो धुट्राइब कैसे करनी है गोटi सबसे पादे क्या करने है देके पो धुट्राइविग करने है प्रॉब्लम आती ही क्यम है और हम क्यों सीखना चाते है जादा तर फीमेल्स को ये बहुत इस्षोर आते है कि उन्हें सीखने में, ड्राइ करने में, इनिशली बहुत इश्यों होते हैं, बहुत प्रॉब्म होते हैं, नर्वस होते हैं अब बताये ये ड्राइब सीखने से क्योंकि ये ये आपको इंडिपेंटेंट बनाते हैं You feel confident, you feel independent कि हाँ अब में को कहीं भी जाना है और उपना काम करके निप्टा कर दिप्टा करें, you are not dependent हो तो भी. But at the same time you feel nervous also. Initially confidence नहीं होता, हिम्मत नहीं होती, driving seat पे बैठते ही घवरात होने लगती हैं, you are not dependent होती है, but still, Kusch नुप इस्यों कुछ आते ही. जब आप independent होते हैं, तो कुछ responsibilities भी आप पर आते हैं, beginners के लिए, beginners nervous हो रहे हैं, nervous होने के पीछे एक reason होता है, nervous होने के पीछे यह reason है, कि आप responsible हैं, आप concerned हैं, आप इतने positive हैं दिल से, कि आपको यह लगता है कि किसी को hurt ना हो जाए, किसी का कुछ और damage ना हो जाए, तो एक ही सबसे बड़ा factor है, तो यह positive चीज है, कि आप careful होना चाहते हैं, और उसी careful होने के reason से आप नभूस होते हैं, कि कहीं कुछ negative ना हो जाए, एक बार बताईए, जब एक बच्चा छोटा 3-4 साल का बच्चा उगदा है, तो उसे हम road cross करना पिखाते हैं, तो बच्चा डरता है या नहीं डरता, बट स्टिल आपको खुद को डर लगता है, fear can be positive, do you agree? I'll explain you how, fear can be positive, क्योंकि अगर हम road cross करना तो सीखना ही है, अगर उसको carefully नहीं करेंगे, तो carefully क्यों करेंगे, क्योंकि हमें damage होने का, छोट अपने का, injury होने का डर है, तो वो डर किसी डरा में एक positive proof होता है, same way, your fear of driving is positive, जब आप डर के करने हैं, तभी तो उसको correct करने के try करेंगे, So, I hope you agree, fear can be positive, So, अब जब आप इस thought के साथ driving सीखेंगे, तो आप अपने stress को reduce कर भाएंगे, तब रेकी कैसे help करेंगे, रेकी helps you to reduce your stress, it calms you down, makes you feel protective, अब symbol के साथ कैसे apply करना है, रेकी में एक symbol है जो protection के लिए हो तो तन, रेकी में एक symbol है जो balance करता है, रेकी में एक symbol है जो connection बनाता है, और उन तीनों symbol को हम यूज़ करके, driving seat में बैठने के पाद, hardly, hardly two minutes की technique है, तो आपको यह टिक्नीक सखाई जाएगे, जब आप यह टिक्नीक अप्लाई करने के पाद, जब आप यह टिक्नीक अप्लाई करने के पाद, आज के लिए पस्ता है, रमश्क्राइब। आज के लिए पस्ता है, रमश्क्राइब।